हलो एड़ीवन, कल है टूजडे और मार्केट में वेडनस्टे के दिन हॉलीडे रहने वाला है, तो किस तरीके से मार्केट कल के दिन रियक्ट कर सकता है, तो सबसे पहले निप्टी के आपसेटें से हम लोग सुरू करते हैं, तो अगर आपसेटें पे आप लोग देखेंगे 18,500,600 में strong put writers का conviction दिखाई दे रहा है उपर के अगर call writers की बात करें तो 18,800,900 में strong call writers बैठे हुए हैं तो market में यही दो stop loss बचे जिनको cut करना अभी बजा हुआ है तो ध्यान रखेगा आप लोग इस पे अगर हम लोग option chain के data को देखते हैं तो strong कहीं कहीं से put writers का connection अभी भी lower level पे बना हुआ है अगर chart पे आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे मैंने दो trend line बनाया हुआ है एक larger time frame पे, एक small time frame पे दो मनों पे आप देखेंगे तो कहीं कहीं नीचे के level को buyers अभी भी hold कर रहे हैं हमेसा एक point आपको बताता हूँ, आप लोग notice करते होंगे कि अगर जभी भी market उपर से correction करना हो तो market कभी भी time spend नहीं करता हूँ market सीधे निकल जाता है तो बार बार अगर एक ही level पे buyers hold कर रहे हैं कहीं कहीं यहां पे यह शीज़ पता चलता है कि नीचे side अभी buyers का conviction बना हूँ है daily time frame पे आप लोग देखेंगे तो लगा था दो red candle बनने के बाद एक dozzy candle बनी है मतलब market में clear cut यह दिखाई दे रहा कि यहां पे अभी भी नीचे के level पे buyers बैठे हुए हैं market को hold करने के proper causes में है Bitcoin भी काफी अच्छा चल रहा है तो बहुत सारे ऐसे sense भी सामने आ रहे हैं जिससे की market अच्छा कर सकता है तो इस time frame पे अगर आप जाके देखेंगे तो आज आपको इस trend line का breakout market ने last hour में कर दिया है तो अच्छी closing मिली है 18700 के असपास एक अच्छी closing निप्टी को मिल चुकी है तो कल देखते हैं एक अच्छा trending market हम लोगों को देखने के लिए मिल सकता है ठीक है बैंक गिप्टी के अगर बात करें तो बैंक गिप्टी में सबसे पहले अपसे चेन को दिखाते हैं तो 43,700 में 7,000,000 पूट्राइडर का अभी भी conviction है एंड 43,600 में भी लगख 11,000,000 का conviction है तो ठीक ठाक है कोई दिक्कत नहीं है और 44,000, 44,100 यहां कॉलाइटर अभी भी बैटे हुए हैं तो अगर कॉलाइटर का यहां पर stop loss जाएगा तो फिर market trending हो सकता है तो ध्यान रखेगा नजर बना के रखेगा कल के दिन market बिल्कुल एक trending market हो सकता है ध्यान रखेगा निप्टी निप्टी बैंक दोनों की बात बता रहो हम आप लोगों को gap down open नहीं होना चाहिए किसी भी तरीके का global sentiment या global scenarios या global market के market में आता है और market अगर gap down खुलती है तो ध्यान रखेगा जितने भी buyers का नीचे stop loss लोगा होगा वो लोग अपने position को square up करेंगे और जैसे square up करेंगे तो market एक directional momentum दिखा सकता है तो इस चीज़ का हमें सा ध्यान रखना चाहिए फ्लैट मिलता है market और थोड़ा बहुत gap up मिलता है बड़ा gap up भी नहीं मिलना चाहिए नहीं मारकेट में हम लोगों को trade नहीं मिल पाया ठीक है best scenario रहेगा फ्लैट मिले या थोड़ा बूद gap up मिले तो हम लोग immediate nifty nifty bank में कल के दिन pine का plan कर सकते है ठीक है targets तूपर क्योंगे 43,800, 950 तक की targets bank nifty में लेके चल सकते है निप्टी के अगर बात करें तो 700 cross करता है तो 750, 800 ये सारे targets निप्टी में हम लोग plan कर सकते हैं तो chart similar nifty nifty bank का एक trail line आपको दिखाई दे रहे होगी similar chart बना हुआ है जिसका breakout दोनों index ने कर दिया है ठीक है तो चलिए और कुछ चीज़े हम लोग समझ लेते हैं अगर आप लोग यहाँ पे देखेंगे daily time frame पे तो daily time frame पे bank nifty में लगब दो candle यानि की दो दिन का यहाँ पे जो candle आप लोग देख रहे हैं तो कहीं कहीं नीचे के level को अभी भी hold कर रहे है ठीक है बस एक ही condition में यहाँ पे breakdown देखने के लिए मिल सकता है अगर global sentiment खराब हुआ तो otherwise market यहाँ ठीक ठाक अभी भी hold करने के पूरे-पूरे प्रयास में है ठीक है तो इस तरीके से चाट का आप लोग देख सकते हैं ठीक है analysis आप लोग अपने से जरूर किया गरी है इससे आप लोगों का थोड़ा सा कहीं कहीं motivation बढ़ेगा और self confirmation भी आएगा तो चले हम लोग यहाँ पे एक stock के बारें बात कर लेते हैं आज आप लोगों को share किया गया था free telegram channel को आप लोग जरूर कर लें जिसमें मैं बिना किसी charges के जो भी मेरी position रहती हो मैं आप लोगों से share करता रहता हूँ तो आप लोग उसको जरूर check out कर सकते हैं most of the time जो मेरे position होते हैं वो मैं आपसे share करता हूँ एंड उसके काफी अच्छे results होते हैं तो आयोग जितने लोग मुझे regular follow करते हैं आप मैं से सभी को पता होगा कि जितने भी stocks and positional trades मैं आपके साथ share करता हूँ उनमें आपको अच्छी खासे results मिलते हैं तो अगर आप लोग fires के demand पे नहीं है तो आप लोग ज़रूर इसको open कर लें ठीक है लिंक आपको description मिल जाएगा चुकि यहां पे आपको technical analysis option chain जो भी और भी market में आपको अलग-अलग जगा जाके अलग-अलग software में या अलग-अलग चीजों से data देखना परता है तो आपको एक ही terminal में या एक ही web पे सारे data and technical analysis, fundamental analysis करने के लिए आपको easily यहां पे मिल जाता है यानि एक तरीके से कहें तो इनका बहुत अच्छे तरीके से इनका interface internal बनाया गया ठीक है तो आप देख सकते हैं यहां पे already मेरी position बनी है और हो सकता है एक दो दिन में हम लोगों को अच्छा targets भी मिल सकता है त तो हमेशा आप अपने से self analysis करें चुकि real market में real money आपका लगना है ठीक है मेरी proper analysis रहती है उस पे मेरा stop loss रहता है मेरा money management रहता है मेरा risk रहता है ठीक है और उस हिसाब से मैं अपने reward यानि कि अपनी targets का plan करता हूं तो आप लोगों का भी similar उसी तरीके से analysis होना चाहिए ठीक ह किसी भी person के chart या आप stop को directly उठा के buy a sell नहीं कर सकते तो हमने साथ द्यान रखेगा और अब मैं regular एक series के through आप लोगों को market का quick analysis दिया करूंगा जो की हो सकता है आज तो delay हुआ है but coming days में मैं प्रयास करूंगा कि एक fixed time रहे उस time में आप लोगों को nifty nifty bank का quick analysis everyday मिलता ठीक है एंड उसके साथ जो भी मेरी stocks एंड जो भी positional test मेरे रहेंगे उनको भी मैं आप लोगों के साथ share करता रहूंगा ठीक है तो वीडियो अच्छा लागा हो तो वीडियो को like and subscribe जरू किज़ेगा and okay तो nifty nifty bank को ध्यान रखेगा आप लोग ठीक है कि अभी भी नीचे क लेवल से buying happening चल रही है और कोई issue नहीं है जब तक कि कोई major breakdown market में देखने के लिए नहीं मिलता है ठीक है तो अब तक आप लोग कोई भी deep मिलता है या थोड़ा बहुत flat market open होता तो आप लोग buying का ही plan कर सकते हैं otherwise market में कोई ऐसा issue है नहीं कि हम लोग panic होके market को sell करें ठीक है त तो ध्यान रखेगा उपर के level से जब भी market को correction करना होता है तो market time नहीं spend करता ठीक है market फिर निकल जाता है इस top loss करते हुए बट अगर market एक ही level पे बार बार कहीं कहीं अगर time spend कर रहा है तो आप समझ सकते हैं को आप अभी भी नीचे के level पे जो buyers हैं कहीं positional trade लेके बैठे होंगे तो like and subscribe जरू कीज़ेगा and बहुत सारे मैं free content आपको available करवाने वाला हूं और telegram आप जरू join कर लें ठीक है जिस group में मैं बहुत सारे charts and stocks हैं उनको मैं share करता रहता हूं तो check out आप जरू कर लिया करें ठीक है इससे आप लोगों कहीं learning में थोड़ा बहुत help जरूर मिल ठीक है तो ध्यान रखिएगा जब आप learning process को strong बनाएंगे तो कहीं कहीं आपका जो money backup है और जो source आप income है वह भी पढ़ने लगेगा तो आज के लिए वस इतना एक ड़र्स और अब हम लोग देखते हैं इस series को चालू कर रहे हैं तो हो सकता है कि regular इस पे आपको लोगों को जो भी अनालिसिस रहे हो रिगुलर टाइम पी आपको मिलती रहे हैं थैंक्यू एंड हैपी लर्निंग हैपी डेडिंग